पेटरोलियं से उत्पन रसायन, पेटरो रसायन कहलाते हैं. पेटरो रसायन के प्रारमबिक उपयों की कहानी बहुत ही रूचक है. पहुत समय पहले खाडिक शित्रों में पेट्रोलियम धीरे धीरे गड़ों से स्वतह निकलता रहता था इसमें उपस्तित पदार्थ वाश्प्रशील होते थे अतह कुछ समय बश्चात इसमें एक चिपचिपा पदार्थ बच जाता था इसका उपयोग नावों को जलरोधी बनाने में किया जाता था लोगों ने इसका उपयोग मकान बनाते समय इंट पत्थर जोड़ने के लिए भी किया लगभग 200 वर्स पहले पेट्रोलियम से मिट्री का तेल कीरोसिन प्रिथक किया गया तब से इसका उपयोग इंधन तथा प्रकाश के लिए बहुतायत में होने लगा 19. शताबदी के मध्य पेट्रोलियम से प्राप्त जैली का प्रियोग मजदूरों द्वारा जक्मों और जलने के उप्चार हेतु किया जाता था इसके आधार पर ही सौंदर्य प्रसाधन सामग्रियों में पेट्रोलियम जैली के उप्योग की शुरुवात हुई पेट्रोलसायन का उप्योग अप्मार्जक, रेशे, पॉलियस्टर, नायलॉन, एक्रिलिक आधी, पॉलिथिन और अन्यमानो निर्मित प्लास्टिक आधी के उध्योगिक निर्माण में किया जाता है आज विभिनक शेत्रों में प्लास्टिक उत्पादों ने क्रांतिकारी परिवर्तन ला दिया है इस उध्योग का देश की अर्थवेवस्था में महतपुन योगदान है विभिनक्षित्रों में इससे बनी वस्तों का व्यापक उपयोग होने के कारण इसकी महत्ता बढ़ती जा रही है